Hey guys, welcome back to my channel drama series.
ये ड्रामा भी बहुत ही अच्छा है, आपको ये ड्रामा बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। इस
पार्ट सेवन तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि करण के कहने पर खुनतोन शादी की डेट आगे बढ़ा देता है। जब जब अवनी और अम्बा को इस बारे में पता चलता है तो वो दोनों पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। तो अम्बा कहती है, इतनी जल्दी क्या है, हमने तो इन दोनों की शादी का डेट फिक्स कर दिया था ना, तो फिर इतनी जल्दी क्या है? तो खुनतोन कहता है, मैंने बाबा से पूछा तो उन्होंने ये डेट बताया कि इस डेट में अगर इन दोनों की शादी हो जाती है तो ये दोनों जिंदगी खुशी रहेंगे।
खुशी भर
वैसे भी आज ना कल इन दोनों की शादी होनी ही है, तो दो महीने बाद होने से अच्छा दो हफ्ते पहले ही हो जाएगी, क्या फर्क पड़ जाएगा।
तो
तो कोई भी कुछ भी नहीं कहता और वहाँ से सब चले जाते हैं। आगे करण अवनी के साथ फ्लर्ट करने लगता है और अवनी को कहता है, मुझे तुमसे एक काम है और ये काम सिर्फ तुम ही कर सकती हो। तब अवनी कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो करण कहता है, चलो हम लोग मिलकर ये राज को खुशखबरी देते हैं। आगे वो दोनों एक वीडियो बनाते हैं जिसमें राज को वो दोनों साथ में मिलकर बताते हैं कि हम दोनों की शादी दो हफ्ते बाद होने वाली है, इसलिए तुम हमारी शादी में आना जरूर। और करण राज को चिढ़ाने के लिए जानबूझकर अवनी के साथ फ्लर्ट करता है और अवनी से जबरदस्ती ये बुलवाता है कि अवनी भी करण से बहुत प्यार करती है और बेचारी अवनी राज के सामने ये कबूल भी कर लेती है कि वो करण से बहुत प्यार करती है। तो राज जैसे ये सब देखता है वो तो पूरी तरह बौखला जाता है, पर करण ये सारा कारनामा करके बहुत ही खुश होता है और उसे लगता है कि उसने राज को मात दे दी है। आगे उन दोनों की शादी की पूरी तैयारियां स्टार्ट हो जाती है। खुनतोन अपने बेटे की शादी में कोई भी कमी नहीं रखता। वेडिंग प्लानर को बुलाकर अपने बेटे की वेडिंग को डिसाइड करता है कि उसे अपने बेटे की शादी में कैसा थीम चाहिए और उन दोनों की शादी किस टाइप की होनी चाहिए। और करण और अवनी साथ में मिलकर अपने शादी का जोड़ा भी डिसाइड करते हैं कि वो लोग शादी में क्या पहनेंगे। बेचारी अवनी इस शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं होती, पर बेचारी को मजबूरन ये शादी करनी पड़ती है। वह लंबा ये सब नोटिस भी कर रही होती है, पर वो अपने पति के आगे कुछ भी नहीं कर पाती। इधर राज भी पूरी तरह मायूस हो गया होता है और वो अपना सारा बोरिया बिस्तर बांधकर अपने फर्म में शिफ्ट होने की प्लानिंग कर रहा होता है, क्योंकि अब से वो फर्म का ही बिजनेस संभालेगा, क्योंकि उसने अंकल से प्रॉमिस किया था कि वो उनके फर्म की अच्छी देखभाल करेगा और उनके बिजनेस को आगे बढ़ाएगा। आगे अपनी करण के साथ मिलकर अपने दोस्तों के पास जाती है अपनी शादी का कार्ड देने के लिए, तो उसके दोस्त करण को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होते, उल्टा उसे कटी जली बातें ही सुनाते हैं। पर करण को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो अपनी को कहता है, तुम अपनी दोस्तों से बातें करो और जब तुम्हारा काम हो जाए तो मुझे कॉल कर देना, मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाऊंगा। और करण ये कहकर वहाँ से चला जाता है। आगे अपनी अपने दोस्तों के साथ घर के अंदर जाती है तो उसकी दोस्तें कहती है, तुम करण से शादी क्यों कर रही हो? मुझे पता है तुम करण को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, जब तुम उसे पसंद ही नहीं करती तो फिर तुम उससे शादी क्यों कर रही हो? तो अवनी कहती है, मैं इस शादी से पीछे नहीं हट सकती, उन लोगों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, अब मेरी बारी है उन लोगों का कर्जा चुकाने की, इसलिए मैं इस शादी से पीछे नहीं हट सकती। कि तभी वहाँ पर राज आ जाता है। तो राज सबके सामने अवनी को कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, क्या तुम मेरे साथ बाहर चलोगी? और राज अवनी को लेकर वहाँ से चला जाता है। आगे रिया अपने भाई को कॉल करती है और कहती है, भाई राज यहाँ पर आया है और वो अवनी से बात कर रहा है। तो वरिन कहता है, राज को मैंने ही भेजा है अवनी से बात करने के लिए, क्योंकि मुझमें हिम्मत नहीं है कि मैं अवनी से बात कर पाऊँ। अगर मैं उसे देखूंगा तो मैं अपना आपा खो दूंगा, इसलिए मैंने राज को भेजा है अवनी से बात करने के लिए। आगे राज अवनी को समझाने की कोशिश करता है, अगर वो ये शादी नहीं करना चाहती तो वो ना करे, पर अवनी कोई जवाब नहीं देती। तो राज कहता है, तुम्हारे पास तीन ऑप्शन है। पहला, अगर तुम ये शादी नहीं करना चाहती तो सीधा मुंह पर मना कर दो। दूसरा, अगर तुम सच में शादी करना ही चाहती हो तो करण के बजाय वरीन से शादी कर लो। वरीन तुम्हारे लिए बेस्ट ऑप्शन है, वो तुम्हारा बहुत ही अच्छा ख्याल रखेगा, वो अमीर भी है, वो पूरी लाइफ तुम्हें कभी भी किसी चीज़ की कमी होने नहीं देगा। और तीसरा, इस शादी से मना करने के बाद तुम उस इंसान का इंतज़ार करो जिससे तुम प्यार करती हो और जिसे देखकर तुम्हें लगे कि यही वो बंदा है जिसके साथ मैं अपनी पूरी लाइफ गुजार सकती हूँ। इसलिए अब तुम्हारे पास तीन ऑप्शन है, तो बताओ तुम कौन सा ऑप्शन चूज करोगी। तो अवनी कहती है, मैं इस शादी के लिए मना नहीं कर सकती क्योंकि उन लोगों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है और मैं इस तरह उन लोगों को बीच मझधार में नहीं छोड़ सकती। और रही दूसरी बात, अगर वरिन सच में मुझसे ये सारी बातें कहना चाहता है तो जाकर उसे कहो कि वो मेरे सामने आए और अपने मुंह से मुझसे ये सारी बातें कहे, ना कि तुम्हारे पीछे छुपकर ये सारी बातें कहे। अपनी फीलिंग्स को शेयर करे। मुझे तो तुम्हारी बातें सुनकर ऐसा लगता है कि वरीन के बजाय तुम ये सब कह रहे हो। और अवनी उल्टा राज के सारे प्रपोजल को मना करके वहाँ से चली जाती है। आगे इधर शिल्पा को जब करण की शादी के बारे में पता चलता है उसे बहुत बुरा लगता है, पर वो करण के सामने इस बात को जाहिर नहीं करती। और करण यहाँ पर उल्टा शिल्पा को शादी के सपने दिखाने लगता है कि वो एक दिन उससे शादी जरूर करेगा। आगे करण और अवनी के वेडिंग सूट का दिन आ जाता है तो अवनी अपनी शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं रहती और सारे लोग ये नोटिस कर रहे होते हैं और वो कहते भी हैं दुल्हन की शादी हो रही है पर दुल्हन ही खुश नहीं है, आखिरकार क्या बात है। पर करण को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसकी ख्वाहिश तो पूरी हो रही होती है और वो अवनी के साथ फ्लर्ट करने का एक मौका भी नहीं छोड़ता। और बेचारी अवनी कुछ कह भी नहीं पाती क्योंकि वो किस्मत के हाथों मजबूर होती है। उसे लगता है कि उसकी किस्मत में जो लिखा है वो उसे मिलकर ही रहेगा। इधर खुनतोन अपने सारे गेस्ट का वेलकम कर रहा होता है और बहुत ही सॉफ्ट कर रहा होता है कि उसके बेटे की शादी हो रही है और वो भी बहुत ही ग्रैंड तरीके से। आगे अपनी दुल्हन की तरह तैयार हो जाती है और वो वेडिंग सूट की जगह पर जाने के लिए रेडी हो जाती है और वो एक वैन में बैठकर जा ही रही होती है कि तभी वो देखती है अंकल टेरन उसके वैन में बैठे हुए हैं। तो अवनी कहती है, अंकल आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो अंकल कहते हैं, अवनी मुझे तुम्हारी हेल्प की जरूरत है, राज बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं किससे हेल्प मांगूं। तो अवनी जैसे ये सुनती है कि राज किसी प्रॉब्लम में है तो बेचारी पूरी तरह बेचैन हो जाती है और वो राज से मिलने के लिए उसके घर जाती है और वो हर जगह राज को ढूंढती है पर उसे कहीं भी राज नहीं मिलता कि तभी उधर से अंकल टेरन और उसका बेटा दोनों भूतों की तरह आते हैं और वो अवनी को किडनैप करके वहां से लेकर चले जाते हैं। दूसरी तरफ करण की पूरी फैमिली अवनी के आने का इंतजार कर रहे होते हैं ताकि वो लोग फोटो शूट करवा सके, पर अवनी आती ही नहीं। तो करण पूरी तरह परेशान हो जाता है और जगह कॉल करने लगता है कि आखिरकार अवनी कहाँ पर गई है, पर उसे कहीं से भी अवनी का पता नहीं चलता। तो वो उसकी दोस्त को भी कॉल करता है कि क्या अवनी उसके पास है, लेकिन जब रिया को इस बारे में पता चलता है कि अवनी गायब हो गई है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और उसका सीधा शक राज पर ही जाता है, क्योंकि रिया को हमेशा लगता था कि राज अवनी को पसंद करता है और उन दोनों के बीच कुछ ना कुछ जरूर पकड़ा है। तो रिया अपने भाई को कॉल करती है और उसे बताती है कि अवनी गायब हो गई है और किसी को भी नहीं पता कि अवनी कहाँ पर है। तो वरिन ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और कहता है, आखिरकार अवनी गई तो गई कहाँ? तो रिया कहती है, मुझे लगता है भाई ये सारा कारनामा राज का ही है, राज ने ही अवनी को किडनैप किया होगा। तो वरिन कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, राज तो मेरे साथ है, वो अवनी को कैसे किडनैप कर सकता है?
हम
दोनों कल से ही एक साथ हैं और हम लोग शहर से बाहर हैं, तो फिर राज ये काम कैसे कर सकता है? तो रिया ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और उसका राज पर से शक हट जाता है। आगे वरिन राज को बताता है कि अवनी गायब हो गई है, तो राज इस बात पर कोई रिएक्ट नहीं करता और उसे देखकर लगता है कि इन सारे कारनामाओं के पीछे उसी का हाथ है। तो राज कहता है, टेंशन मत लो, वो यहीं कहीं गई होगी, वो मिल जाएगी, तुम टेंशन मत लो। तो वरिन को अवनी की टेंशन होती है। आगे वरिन राज को कहता है, क्या तुम्हारा फर्म में जाना जरूरी है? तो राज कहता है, मैंने अपने अंकल से प्रॉमिस किया है, इसलिए मुझे उनका बिजनेस संभालना ही होगा। तो वरीन कहता है, फिर हम दोबारा कब मिलेंगे? तो राज कहता है, मैं तुमसे मिलने आता रहूंगा, टेंशन मत लो। इधर खुनतोन हर जगह पता कर लेता है पर उसे कहीं भी अवनी का पता नहीं चलता और खुनतोन की बहुत बदनामी भी हो रही होती है और खुनतोन पुलिस में भी अवनी की रिपोर्ट करवाता है पर वहाँ से भी कुछ भी पता नहीं चलता। तो करण का पूरा शक राज पर जाता है और वो उसके घर भी जाता है अवनी का पता लगाने के लिए, पर उसे वहाँ से भी कुछ भी पता नहीं चलता। आगे राज खुद करण से मिलने के लिए उसके ऑफिस आता है और उसके सामने ऐसा प्रिटेंड करता है कि जैसे उसे अवनी के बारे में कुछ भी पता नहीं और उसने अवनी का किडनैप नहीं किया, पर करण को पूरा शक होता है, पर बेचारे के पास कोई सबूत नहीं होता राज के खिलाफ। आगे पुलिस भी उन लोगों को बताते हैं कि अवनी अपने मर्जी से इस शादी से भागी है, शायद उसे ये शादी नहीं करनी होगी, इसलिए वो यहाँ से गायब हो गई। अगर किसी ने उसका किडनैप किया होता तो अभी तक फिरौती के लिए कॉल आ चुकी होती, लेकिन अभी तक कॉल नहीं आई, इसका मतलब वो इस शादी से खुद भागी है। तो खुनतोन ये सब सुनकर तो पूरी तरह पगला जाता है क्योंकि इस वजह से उसकी काफी बदनामी हो रही होती है। दूसरी तरफ अवनी को जब होश आता है तो वो अपने आप को एक रूम में बंद देखती है। तो अवनी दरवाजा खूब पीटती है पर कोई भी दरवाजा नहीं खोलता। तो बेचारी अवनी इधर उधर भागने की भी कोशिश करती है पर उसे कोई भी रास्ता नहीं मिलता। तो बेचारी पूरी तरह पागल हो जाती है कि आखिरकार उसे किसने किडनैप किया। आगे कुछ वर्कर्स अवनी के पास आते हैं खाना और कपड़ा लेकर और अवनी को मैडम मैडम कहकर बुलाने लगते हैं। तो अवनी कहती है, मैं किसी की भी मैडम नहीं हूँ, मुझे बताओ यहाँ पर कौन लेकर आया। तो वो सारे वर्कर कहते हैं, आप हमारे बॉस की वाइफ हैं और हमारे बॉस ही आपको यहाँ पर लेकर आए हैं। तो अवनी कहती है, तुम लोगों का बॉस कौन है? मैं किसी की भी वाइफ नहीं हूँ, क्या तुम लोग पागल हो गए हो? मुझे यहाँ से जाने दो। पर कोई भी वर्कर उसे वहाँ से जाने नहीं देता और उसे रूम में ही बंद करके रखता है। तो बेचारी अपनी पूरी तरह परेशान हो जाती है और भागने की भी कोशिश करती है, पर बेचारी कहीं भी भाग नहीं पाती क्योंकि उसके रूम में कैमरा लगा होता है और वो लोग उस पर नजर रखे हुए होते हैं। इधर खुनतोन की काफी बदनामी हो रही होती है तो वो इस न्यूज़ को छुपाने के लिए सबके सामने ये कह देता है कि उसकी वाइफ की तबीयत खराब है, जिस वजह से ये शादी पोस्टपोन्ड हो गई है। तो अम्बा भी इस न्यूज़ से पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो अपने पति को कहती है, मैं कब तक बीमार होने का नाटक करूं, मैं इस वजह से घर से बाहर भी नहीं जा सकती, मेरा इस घर में दम घुट रहा है। तो खुनतोन कहता है मैं भी क्या करूं, मैं भी इस मामले को संभालने की बहुत कोशिश कर रहा हूँ और उसे ढूंढने की भी कोशिश कर रहा हूँ, पर कोई भी सुराग नहीं मिल रहा। तुम्हें कुछ दिनों तक ये सब बर्दाश्त करना ही होगा। और खुनतोन ये कहकर वहाँ से चला जाता है।